Hello friends, welcome back to our youtube channel. Today I will share you nursery daily practice worksheet. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ nursery class के बच्चों के लिए dailypractice worksheet. ये जो मैंने वर्कशीट प्रिपेयर की है वो इंग्लिश और मैथ्स की कंबाइंड वर्कशीट प्रिपेयर की है। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं nursery daily practice worksheet, जिसमें हम फर्स्ट क्वेश्चंस की बात करें तो match same colour and same pattern. यहाँ पे जस्ट बच्चे को क्या करना है, match same pattern and same colour. बच्चे को पैटर्न भी देखनी है, साथ ही साथ उसका जो सेम कलर है वो भी देख के क्या करना है, जस्ट यहाँ पे मैच करना है। सपोज ये ब्लू है एंड then उसमें क्या है, डॉट है, तो इस तरह से यहाँ पे ब्लू है एंड उसमें भी क्या है, यहाँ पे डॉट है। उस सर्कल येलो कलर का, इस तरह से यहाँ पे येलो के साथ क्या करना है, मैच करना है। ऑरेंज देन ऑरेंज स्टार, उसके बाद रेड है तो इस तरह से रेड के साथ, उसके बाद यहाँ पे ग्रीन है तो इस तरह से ग्रीन के साथ। जस्ट यहाँ पे बच्चे को क्या करना है, match same colour and same pattern. Question 2, put the apple in the basket. यहाँ पे जो एप्पल है उसको कहाँ पे रखना है, बास्केट में। तो इस तरह से बच्चे को ट्रेस करके एप्पल कहाँ पे रखना है, बास्केट में। तो इस तरह से यहाँ पे स्लीपिंग लाइन आएंगी। Then इस तरह से यहाँ पे बच्चे को एप्पल्स को बास्केट में रखना है इस तरह से। Then after बच्चे को यहाँ से स्टार्ट करना है, देन स्लीपिंग, देन कर्व वाले पैटर्न बना के बच्चे को बास्केट में एप्पल को रखना है। जस्ट इस तरह से बच्चे को क्या करना है, एप्पल्स सभी रखने हैं। उसके बाद next worksheet is question 3, number rainbow. यहाँ पे मैंने रेनबो ड्रॉ किया है जिसमें मैंने नंबर्स ड्रॉ किए हैं। तो इसमें मैंने कुछ कोड्स दिए हुए। सपोज ये 0 है तो उस पर कौन सा कलर आएगा, ब्लू कलर। 1 पे ऑरेंज, 2 पे येलो, 3 पे रेड। तो बच्चे को क्या करना है, ये जो 0 दिखाई दे रहा है वहां पे कौन सा कलर का यूज करना है हमें, ब्लू कलर का। इस तरह से यहाँ पे ब्लू कलर का यूज करके पूरा जो रेनबो है वो क्या करना है, कंप्लीट करना है। देन नंबर दिखाई दे रहा है वहां पे ऑरेंज कलर का, 2 दिखाई दे रहा है वहां पे येलो कलर का, एंड 3 दिखाई दे रहा है वहां पे कौन सा कलर का यूज करना है बच्चे को, रेड कलर का। इस तरह से बच्चे को यहाँ पे पूरा जो रेनबो है वो क्या करना है, यहाँ पे कंप्लीट करना है। उसके बाद next worksheet is question 4, finish the pattern. यहाँ पे बच्चे को क्या करना है, पैटर्न को क्या करनी है, फिनिश करनी है। किस तरह से, देखिए यहाँ पे ग्रीन कलर है, then after pink colour, green colour, pink colour. तो यहाँ पे भी कौन सा कलर का यूज करना है बच्चे को, ग्रीन कलर का एंड पिंक कलर का, ग्रीन कलर पिंक कलर। उसके बाद अनदर देखते हैं, orange yellow, orange yellow, orange yellow, orange yellow. इस तरह से यहाँ पे जो कैटरपिलर है वो क्या करने हैं, कलर्स के अकॉर्डिंग क्या करनी है, पैटर्न्स को फिनिश करनी है।
Question question five, how many sprinkles. यहाँ पे बच्चे को क्या करना है, सभी स्प्रिंकल्स को काउंट करना है। Then उसका जो नंबर्स है वो यहाँ पे क्या करना है, राइट इट करने हैं। वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे कौन सा नंबर लिखना है, यहाँ पे फोर लिखना है। वन टू स्प्रिंकल्स, तो इस तरह से two two three four five six, तो यहाँ पे क्या लिखना है, सिक्स। जस्ट इस तरह से बच्चे को काउंट करके उसका जो करेक्ट नंबर है वो यहाँ पे क्या करना है, राइट इट करने हैं। उसके बाद नेक्स्ट वर्कशीट इज, उसके बाद question six, jelly fish count on. यहाँ पे क्या करना है, जेली फिश मैंने यहाँ पे ड्रॉ की है। जस्ट बच्चे को काउंट ऑन करना है। किस तरह से काउंट ऑन करना है, तो इस तरह से वन टू थ्री फोर, इस तरह से बच्चे को पैटर्न बनानी है। Then after three four five six, make sure कि आप बच्चे को जब भी इस तरह की वर्कशीट सिखाए तो बच्चे को बोलना है कि बोलो चलो थ्री फोर फाइव सिक्स, इस तरह से स्पीक एंड राइट ही बच्चे को कराना है हमें। Then इस तरह से seven eight nine ten four five six seven, इस तरह से यहाँ पे बच्चे को क्या करना है, जेली फिश जो है उसमें लाइंस जो है वो क्या करनी है, यहाँ पे ड्रॉ करनी है। इस टाइप्स की वर्कशीट से क्या होगा कि बच्चे को पता चलेगा कि वन के आफ्टर क्या आएगा, टू आएगा, टू के आफ्टर थ्री और थ्री के बिफोर क्या आएगा, टू आएगा। इससे हम बच्चे को यहाँ पे नंबर सारे सिखा सकते हैं। Question seven, letter T for trees. बच्चे को हमें बोलना है कि लेटर टी फॉर क्या आता है, ट्रीज। जस्ट यहाँ पे बच्चों को क्या करना है, जो टी है वो सभी क्या करने हैं, यहाँ पे ट्रेस करने हैं। इस तरह से T for tree, T for tree, tree for tree, T for tree, इस तरह से यहाँ पे जस्ट क्या करना है, ट्रेस करना है। उसके बाद next worksheet is eight, question eight, eight windows. यहाँ पे क्या करना है, बच्चे को एट विंडोज करने हैं। किस तरह से देखिए यहाँ पे मैं बताती हूँ। सपोज ये फाइव है तो बच्चे को कितने विंडोज ड्रॉ करने हैं, यहाँ पे फाइव विंडोज। इस तरह से बच्चा चाहे तो इस तरह से one two three four and five, just इस तरह से फाइव विंडोज क्या करने हैं, ड्रॉ करने हैं। बट किसके अकॉर्डिंग यहाँ पे कुछ नंबर्स दिए हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बच्चे को विंडोज जो है वो क्या करने हैं, बनाने हैं। यहाँ पे देखिए फोर है तो इस तरह से one two three and then four windows. यहाँ पे कितने करने हैं बच्चे को, टू, यानी कि वन then to. उसके बाद यहाँ पे थ्री विंडोज, इस तरह से one two then three windows. यहाँ पे बच्चा कोई भी साइज का विंडोज यहाँ पे बना सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चंस की बात करें तो question nine, letter pops after letter. यहाँ पे क्या करना है बच्चे को, आफ्टर लेटर्स क्या करने हैं, राइट इट करने हैं। सपोज ई है तो यहाँ पे क्या लिखना है, एफ, तो क्या लिखना है यहाँ पे I L M Q Q R R S. इस तरह से यहाँ पे जस्ट बच्चे को क्या करना है, आफ्टर लेटर्स जो है वो क्या करना है, राइट इट करने हैं। उसके बाद next worksheet is Question ten, join the numbers in the order. यहाँ पे बच्चे को क्या करना है, बच्चे को ऑर्डर्स के अकॉर्डिंग क्या करने हैं, बच्चे को नंबर्स ज्वाइन करने हैं। सपोज वन है तो इस तरह से टू आता है, उसके बाद थ्री है, देन आफ्टर फोर, फाइव है तो इस तरह से सिक्स, नाइन है तो इस तरह से टेन, सेवन है तो इस तरह से एट। जस्ट इस तरह से बच्चे को क्या करने हैं, सभी नंबर्स ऑर्डर्स के अकॉर्डिंग क्या करने हैं, ज्वाइन करने हैं। अब क्वेश्चन इलेवन, कलर और नंबर। यहाँ पे क्या करना है बच्चे को, मैंने यहाँ पे नंबर्स भी लिखे हुए हैं, साथ ही साथ अल्फाबेट्स भी लिखे हुए हैं। तो बच्चे को यहाँ पे शॉर्टिंग करने हैं, किस तरह से कलर्स करने हैं, सभी नंबर्स पे, अल्फाबेट्स पे कलर करने नहीं है। सपोज यहाँ पे वन है तो इस तरह से वन के ऊपर क्या करना है, पूरा कलर करना है, ए के ऊपर कलर नहीं करना है। उसके बाद टू है तो इस तरह से टू के ऊपर बी सी, थ्री है तो इस तरह से थ्री के ऊपर, फोर है तो इस तरह से फोर के ऊपर, डी ऊपर नहीं करने हैं। उसके बाद seven, then eight, nine and ten, इस तरह से यहाँ पे बच्चे को नंबर्स जो है उसमें क्या करने हैं, कलर्स करने हैं। बस इस टाइप्स की वर्कशीट देके आप बच्चे को डेली प्रैक्टिस करा सकते हैं। अगर आपको इन सारी वर्कशीट की पीडीएफ फाइल चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आपको शेयर कर दूंगी। आई होप कि आपको मेरा आज का वीडियो यूजफुल लगा हो। यूजफुल लगा हो तो उसको लाइक कर देना, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching.